गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम चैप्टर नाइन मनी का mental maths देखेंगे। mental maths का मीनिंग ही होता है कि आपके जितने एक्सरसाइज है उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन सब रहते हैं। ठीक है? तो देखिए मैं कॉपी में सॉल्व करके बताई हूँ। सबसे पहला है एट द फॉलोइंग अमाउंट ये तो सिंपल है, आपको प्रोसेस में भी दिखा दिया है, रुपीस और पैसे दिए हैं, आपको इनको टोटल करके लिखना है। मैंने आपको फर्स्ट सॉल्व करके दिखा दिया है, सेकंड आपके सामने प्रेजेंट में सॉल्व कर देती हूँ। Twenty point four six, seventy eight point seven six, चाहो तो इसे डेसिमल भी बोल सकते हैं, ठीक है। सिक्स सिक्स कितना होता है? ट्वेल्व ट्वेल्व का टू, वन, ठीक। Four one five, six seven eight nine ten eleven twelve, twelve का टू पॉइंट इधर वन कैरी हो गया, एट वन नाइन और टू और सेवन नाइन, ठीक है। अब इसको हमको क्या रुपीस और पैसे में लिखना है, तो हम कैसे लिखेंगे? Rupees ninety nine P twenty two, ठीक है, हो गया आपका। ए भी सेम है, सिंपल प्लस करना है, आप कर लेना। सी आपका होमवर्क है, आप लोग खुद बना के देखेंगे, ठीक है। अब सेकंड आता है convert this the rupees into पैसे, ठीक है। इसमें क्या बोल रहा है कि ये रुपीस में दिया है और इसको आपको पैसे में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले ए छोड़ देते हैं जिसको मैंने सॉल्व कर दिया है। हम क्या करेंगे, सबसे पहले डी को सॉल्व करते हैं। <coughs> डी कैसा दिया है, इसमें दो टाइप के क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान से देखेंगे। डी क्या दिया है हमारा, डी दिया है रुपीस वन हंड्रेड सेवनटीन, ठीक है। तो सबसे पहले एक मेथड है, मेथड नहीं है ये फॉर्मूला याद रखना है आप लोगों को। क्या है, वन, एक सेकेंड, वन रुपीस, ठीक, इक्वल हंड्रेड पैसे, ठीक है। आपको इसमें इसको क्या बोल रहा है, रुपीस में दिया, आपको पैसे में कन्वर्ट करना है। लास्ट एक और एक्सरसाइज था, मैं आपको दिखा रही हूँ एक्सरसाइज। हाँ एक्सरसाइज देखो, convert the following amount of rupees and पैसे। इसमें पैसे में दिया था और हम क्या कर रहे थे, हम पैसे रुपीस में कन्वर्ट कर रहे थे। उसमें हम क्या करते थे, हम डिवाइड करते थे, और इसमें हम क्या करेंगे, इनटू करेंगे। वन रुपीस इक्वल हंड्रेड पैसे इक्वल क्या होगा, one hundred seventeen into hundred, ठीक है। आप रफ में ही इंटू कर लेना, अगर आप इंटू करेंगे तो सिंपल सा आएगा वन हंड्रेड सेवनटीन और इधर के डबल ज़ीरो आ जाएंगे, ठीक है। ये हमारे क्या हो जाएंगे, ये हमारा हो जाएगा पैसा। ठीक, एक सिंपल सा है, रुपीस था उसको हमने पैसे में कन्वर्ट कर दिया, बस हमें इंटू करना है। अब ये देखते रुपीस फोर, तो क्या दिया है, वन रुपीस इक्वल हंड्रेड पैसे। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, फोर इंटू हंड्रेड कर देंगे। जब आप इंटू करोगे रफ में करके देख लेना, आपका आंसर आएगा फोर हंड्रेड। ये जो फोर हंड्रेड है वो पैसे में आ जाएंगे क्योंकि हमें रुपीस दिया गया और पैसा पूछा गया। सेम सी ऐसा ही है, ये आपका होमवर्क है, आप लोग बना के देखेंगे। अब आता है क्वेश्चन नंबर टू का ही बी। इसमें थोड़ा सा डिफरेंट ये है कि इसमें डायरेक्ट क्या बोला था, रुपीज़ फोर, मतलब एक टोट एक अमाउंट बताया था, बट ये क्या है, डेसिमल मीन्स पॉइंट में है। क्या है, rupees four point zero five है। तो इसको अभी छोड़ते हैं, ई सॉल्व करके आपको मैं बताती हूँ। ठीक है, इसमें ई में क्या दिया है, rupees ten point five zero. तो सबसे पहले हम मेथड ही लिखेंगे, क्या लिखेंगे, वन रुपीज़ इक्वल हंड्रेड पैसे। ठीक है, तो सबसे पहले मेथड में क्या करते थे हम लोग, जो अमाउंट लिखा रहता था उसमें हम हंड्रेड को इंटू कर देते थे, जिसमें सिंपल सा खाली रुपए दिया रहता था, इसमें तो पैसे भी दे दिया है ना। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो टेन है, पॉइंट के पहले का नंबर है ना, उसको लेंगे, टेन इंटू हंड्रेड करेंगे। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, इसको रफ में करके देखना, वन टू थ्री ज़ीरो लग जाएगा। ये हमारे पैसे निकल गए। अब हमको अपने, सॉरी, ये हमारे अभी <coughs> ये हमारे अभी क्या निकले हुए हैं, ओनली एक पॉइंट से पहले रुपए के पैसे निकले। अब हमें पॉइंट के बाद का निकालना है, तो सिंपल प्रोसेस है, प्लस क्या करेंगे, फाइव ज़ीरो फिफ्टी लिख देंगे, पॉइंट के बाद का नंबर लिख देंगे, तो हमारा आंसर क्या आएगा, वन थाउजेंड फिफ्टी पैसे। ठीक है, आ गया, एकदम सिंपल है। अब बी देखते हैं हम, rupees four point zero five है, मेथड लगाएंगे, वन रुपीज़ इक्वल हंड्रेड पैसे। सबसे पहले फोर को हम हंड्रेड से इंटू कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा फोर हंड्रेड। उसके बाद क्या करेंगे, पॉइंट के बाद में क्या नंबर लिखा है, ज़ीरो फाइव ज़ीरो फाइव हम प्लस कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा फोर हंड्रेड फाइव पैसे। ठीक है, ये बहुत इजी है, आप लोग आराम से बना सकते हो। मैं एक और आपको सॉल्व करके बताती हूँ। एफ नंबर है rupees sixteen point four zero. ठीक है, तो आप लोग बताइए सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले हम मेथड लिखेंगे, क्या लिखेंगे, वन रुपीस इक्वल हंड्रेड पैसे।
ठीक है? अब क्या करेंगे? सिक्सटीन पॉइंट से पहले का नंबर सिक्सटीन इंटू हंड्रेड, तो हमारा आंसर आएगा सिक्सटीन हंड्रेड। ठीक है? उसके बाद क्या करेंगे? प्लस पॉइंट के बाद का नंबर फोर ज़ीरो फोर्टी, तो हमारा आंसर कितना आएगा? Sixteen hundred, one thousand six hundred forty. तो ये क्या है हमारा? ये हमारा आ गया पैसा। ठीक है, आगे आप लोगों को समझ, बहुत इजी है। जी और एच आपके होमवर्क है, नहीं बनोगे बनेगा तो आप मुझे मैसेज करना। अब आता है third, convert this into rupees and पैसे। जो लास्ट टाइम आपके एक एग्ज़ाम, मतलब इससे पहले एक्सरसाइज में था ना कि जो पैसे हैं उसको हमको क्या करना है, उसको हमको रुपए और पैसे दोनों में कन्वर्ट करना है। पहले वाले क्वेश्चन में रुपीस में दिया था, अब वाले क्वेश्चन में पैसे में दिया है। तो जब रुपीस में देगा तब हम हंड्रेड इंटू करेंगे और जब पैसे में देगा हम लोग उसको डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले क्या दिया है, ए छोड़ते हैं, मैं बी आपको सॉल्व करके बताती हूँ। क्या है, five thousand four hundred forty seven पैसे। तो आप लोग सेम वही मेथड लिखेंगे। क्या लिखेंगे, one rupees equal, sorry, one rupees equal hundred पैसे। ठीक है, अब क्या करेंगे, ये जो हमारा अमाउंट है ना five thousand four hundred forty seven divide hundred, आप इसको डिवाइड करके देखना। हम लोग एक रफ में करके देखते हैं, एक सेकेंड, रफ में करते हैं। Five thousand four hundred forty seven उसको हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। हंड्रेड फाइव ज़ा फाइव हंड्रेड, फोर फोर ज़ीरो, अब बचा फिर, फिर क्या होगा, हंड्रेड फोर ज़ा फोर हंड्रेड, सेवन फोर ये ज़ीरो। अब क्या करेंगे, इसके बाद कोई नंबर है नहीं है तो हम यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे, ऑटोमेटिक एक ज़ीरो ऐड हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, हंड्रेड फोर ज़ा four hundred, zero seven zero, फिर यहाँ एक ज़ीरो ऐड हो जाएगा। एक बार डेसिमल लग गया है तो आप कितना भी बार बार ज़ीरो लगा सकते हैं। तो फिर क्या, हंड्रेड सेवन ज़ा सेवन हंड्रेड, कट आ गया। हमारा आंसर क्या आया, हमारा आंसर आया है fifty four point four seven. अब इसे हम कैसे लिखेंगे, अब हम इसे लिखेंगे रुपीज़ फोर सॉरी फिफ्टी फोर पैसे फोर्टी सेवन। आ गया आंसर, बहुत इजी है। इसमें देखेंगे ओनली एटीन एटीन पैसे दिए हैं तो वन रुपीज़ इक्वल हंड्रेड पैसे लिखिए। एटीन को हम हंड्रेड से जब डिवाइड करते हैं तो हमारा आंसर आएगा पॉइंट एटीन पैसे। तो इसमें रुपए ही नहीं है, इसलिए नॉर्मल तरीके से बस पैसे लिख देंगे। ठीक है, अब हम सी भी सॉल्व करते हैं। सी क्या है? Seven hundred, one thousand seven hundred पैसे। तो हम क्या लिखेंगे? सबसे पहले मेथड लिखेंगे, वन रुपीज़ इक्वल हंड्रेड पैसे। ठीक है, अब क्या करेंगे? सेवन हंड्रेड अपॉन हंड्रेड। अब इसे हम डिवाइड करके देखते हैं, आप लोग इसको रफ में करना। ठीक है, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड आएगा, ज़ीरो सेवन ज़ीरो। फिर क्या होगा, ये ज़ीरो यहाँ हो जाएगा, हंड्रेड सेवन ज़ा सेवन हंड्रेड आ जाएगा, ये सब माइनस हो जाएगा, इधर के दो ज़ीरो ऐड हो जाएंगे। हम्म, है ना। अगर ये पॉइंट लग के ये सॉरी पूरी तरह से ये सॉल्व हो चुका है। ये देखिए आपका पूरा सॉल्व हो गया। हमारा आंसर कितना आया है? हमारा आंसर आया है सेवन हंड्रेड सेवनटीन। तो हम इसे कैसे लिखेंगे? चाहे तो आप ऐसे लिख सकते हैं, सेवनटीन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो भी कर सकते हैं। और जब इसको आंसर मेंशन करेंगे तो कैसे करेंगे? रुपीज़ सेवनटीन पैसे ज़ीरो। ठीक है, डी आपका सेम वही प्रोसेस है, वन रुपीज़ इक्वल हंड्रेड पैसे, four hundred one fifty upon hundred. जब उसको हमने डिवाइड किया तो हमारा आंसर आया forty one point five zero, तो लिखेंगे rupees forty one P fifty पैसे। ठीक है, ई भी सेम वैसे ही बनाना है, एफ भी। इसमें का जी और एच आपका होमवर्क है। अब हमारा आता है एक्सरसाइज फोर। क्या है? Add the following amount. Add the following amount ही बोल रहा है, इसका मतलब होता है प्लस करना है, बहुत सिंपल सा है। यहाँ देखिए पी लिखा है, मतलब ये पॉइंट है, रुपए भी दिया और पैसे भी दिए। तो हम कैसे लिखेंगे? सबसे पहले फोर्टीन पॉइंट एटीन, फिर क्या लिखेंगे? सॉरी, सबसे पहले बिगेस्ट नंबर को लिखा जाता है, ये दोनों में बिगेस्ट ये है, तो हम क्या लिखेंगे? Twenty one point five two, फिर क्या लिखेंगे? फोर्टीन पॉइंट एटीन। अब ये दोनों को प्लस करेंगे, टू एट क्या होगा? टेन, टेन का zero one carry, five six seven point four one five two one three हो गया। अब इसे हम कैसे लिखेंगे आंसर को?
रुपीस थर्टी फाइव पैसे सेवन ज़ीरो सेवेंटी। सिंपल सा है, सी भी आपको सॉल्व करके मैं दिखा दी हूँ। इसमें का जो बी और डी है आपका होमवर्क है, ठीक है। अब आपका आता है five number, multiply the following amount. Simple है, लास्ट एक्सरसाइज में भी था। आप लोग को बस क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है। तो मैंने बताया था जब भी मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट को मत लिखना, पॉइंट को बाद में लिखेंगे। तो फोर्टीन फोर्टी मतलब अगर इसको गिने तो one thousand four hundred forty into five. तो फाइव को जब ज़ीरो से इंटू करते हैं तो ज़ीरो आएगा। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी का ज़ीरो टू कैरी हो गया। फाइव फोर ज़ा twenty, twenty one, twenty two, two का टू इधर टू ऊपर कैरी कर दिया। फाइव वन ज़ा फाइव, सिक्स सेवन, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं कि टू नंबर के बाद पॉइंट लगा है तो वन टू यहाँ पॉइंट लगा दिए, सिंपल सा। अब इसको हम कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे रुपीस सेवेंटी टू पैसे ज़ीरो, चाहो तो दो ज़ीरो लगा दो, मीनिंग तो एक ही निकलेगा। बी भी सॉल्व करके बता दिया है, four hundred forty point fifty five by four, तो forty four hundred four thousand fifty five into four जब आप इंटू करेंगे तो आपका आंसर आया है sixteen thousand two hundred twenty. इधर भी दो नंबर्स के बाद पॉइंट लगा तो वन टू, दो नंबर्स के बाद पॉइंट लगा देंगे तो रुपीज़ क्या आएगा हमारा, rupees one hundred sixty two पैसे ट्वेंटी, ठीक है। सी और डी आपका होमवर्क है। अब लास्ट वीडियो में हम लोग वर्ड प्रॉब्लम देखते हैं।